मन्जिल फतह करने के लिए रास्तों से पहले होसलों की जरूरत होती है और होसले मुकाम पाजाएं तो होसला अवजाई के लिए दिये जाते हैं पुरसकार इस साल 25 जन्वरी को हर साल की तरह पद्म पुरसकारों की घोशना हुई और खास बात ये रही कि पद्म पुरसकार पाने वालों की इस लिस्ट में 112 लोगों में से 15 कृशिक शित्र से हैं दोस्तों ये पहली बार है आजादे के साल दशक में जब किसानों को पद्म पुरसकार दिया जाएगा वो भी कृशिक शित्र में सराहनिय या यूगदान के लिए कई चहरे इनमें ऐसे हैं जो खेतों में हर दिन बुलंदी की एक नई कहानी लिख रहे हैं कुछ ऐसे हैं जो पशुपालन, मत्सेपालन में बुलंदी पर हैं और एक चहरा ऐसा भी है जैसे आप नाम से भले न जाने लेकिन पहचानते ना हो ये हो ही नहीं सकता जिनने व्यापार ओद्योग, खादे प्रसुंसकरण यानी ट्रेड एंड इन्रस्ट्री फूट प्रोसेसिंग सेक्टर में बुलंदी के लिए पद्म पुरस्तकार दिया जाएगा इनका नाम है महाशय धर्मपाल गुलाटी मैंने पहले ही कहा, नाम से शायद आप ना पहचाने, ये हैं M.D.H. गुरुप के ओनर महाशय धर्मपाल गुलाटी विश्व के सबसे उम्रोदाराज एड स्टार, उम्र है 95 के पार, लेकिन होसला जवानों से भी 4 कदम आगे धर्मपाल गुलाटी पांच मी तक पड़े हैं, लेकिन FNCG सेक्टर यानी Fast Moving Consumer Goods से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले ये पहले व्यक्ति हैं इनकी फर्ष से अर्ष पर पहुँचने की कहानी ऐसे तमाम लोगों के लिए प्रिणा बन सकती हैं जो बुलंद होसलों के बल पर सामराज्य खड़ा करने के ख़़ाब देखती हैं साल 1923 में सियाल कोट में पैदा हुए धरमपाल गुलाटी देश के बटवारे के वक्त 1947 में भारत आ गई आजीविका चलाने के लिए उन्होंने तांगा चलाना शुरू किया और छोटी सी पूजी खटा होते ही दिल्ली के करोल बाग में अजमल खां रोड पर खोल ली मसालों की दुकान वही दुकान जिसके मसाले आज देश नहीं दुनिया खाती है MDH यानी महाशियंदी हटी एक छोटी सी दुकान से सफर की शुरूरात करने वाले धर्मपाल गुलाटी आज भारत और दुबई में 18 मसालों की फैक्टरियां रखते हैं MDH के 62 प्रोडक्ट बाजार में हैं जिनके स्वाद के दुनिया दीवानी है और उत्री भारत के 75 फीसदी बाजार पर MDH अपना कबजा बताता है धर्मपाल गुलाटी की 6 बेटियां है और एक बेटा है जो इस पूरे कारोबार को समालने में उनकी मदद करती है धर्मपाल गुलाटी को उनके नाम से कोई भले न जानता हो लेकिन ये वो चहरा है जिसे आपने कभी देखा नहो ऐसा हो ही नहीं सकता और ये सब ममकिन हुआ होसलों से बुलंद होसलों की एक और शक्सियों से मिलवाऊंगी आपको सुनाऊंगी उनकी कहाने अगले वीडियो में जिने इस साल पदम पुरसकार दिया जाएगा फिलहाल के लिए मुझे दीजे जाज़ब नमस्कार करें और बेल आइकन दबाएं